पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से 53जिंश sekarang पाकिसान मुस्लियkę उब test बाले फिसमिट één rebuilt सज्कार एंशालला हम पंजबस हखुमत सबस्क्रीन सब्सक्राइब 25 भोस्तान नहीं अभी इम्रान घ्रमिrr उठाया तो ये मुतिदा अपोजिशन की शकल अख्तियार कर रहे हैं हम जीत के दिकाएंगे और ये हम हुम्हूमत बनाने की पोजिशन में है असलाव लेकूम आप देख रहे हैं ब्रेकिंग व्यूस मैं हूँ महाँ मालिक महावरा समझ आगया है जिन्गी में पहली दफ़ा वो कहते हैं थे ना सुनता जा सर धुनता जा पिछले तीन दिनों में वह सेही हो रहा है एक इमरान खान की पार्टी थी जो इस जमाने में में क्यों को कहती थी कातिल गुंडे बदमाश फटाखोर आई तरीन सा बड़े फखर से उन्हीं के साथ खड़े वे थे और कहरे थे जबरदस्ट जमूरियत बच्री अब हम मिलके बचा रहे हैं अपना शहबास दीव सब काते थे कि मैं पेट फाड़ कर बिलियंज नकाल लूँगा असर्फ जदारी से और असर्फ जदारी की धंकियां उनके बारे में और जो बातें थी पीमलन के बारे में वह आपके सामने हैं फिर हमने शहीर अमान की प्रेस कानफरेंस सुनी उसमें हमें ये पता लगा कि जॉनस साब पीमलन का कैंडिडिट होगा पार्टी बे वजीर आजम के लिए उसको तमाम पीपल्स पार्टी और बाकी लोग बोट डालेंगे और इसी तरह उनका स्पीकर होगा उनको ये बाकी लोग डालेंगे और जिन लोगों का नाम ले लेके दोनों जबाते कहती थी मॉल भी हलवा खा गए वोट खा गए लूट खा गए उनका पता लगा कि हम उनको डिप्री स्पीकर बनाएंगे चेर्में सेनेट की बहस अपनी जगा है हो क्या रहा है वाकिए कौन है क्या पीपल्स पार्टी ने सब को ट्रक की बती के पीछे लगा दिया है कि जैसे यही पहली एपी सीवी तो कहा गया कि जी सब बॉयकॉट होगा हम ओथ नहीं उठाएंगे बिल्कुल सडकों पे अतजाज होगा पीबल्स पार्टींगा नहीं हम जमूरियत चलाएंगे हम को इसी आप पार्लिमेंट के अंदर आए पहले वो पार्लिमेंट में लिय दिया कि आप अलेक्शन लड़ें ताकि वो सारे फिर इस निजाम का हिसा बन जाएंगे क्या टोपी ड्रामा चल रहा है कि सारे गंगलों से मिटी जार रहे है इस पर हम बात करेंगे कि पिछले तीन दिन की ऑपोजिशन की सियासत हो क्या रहा है क्या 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 आप कौम को बेवपूफ बनाया जा रहा है उसके बाद तीन चार चीज़ें आप स्क्रीन पर भी देख रहे होंगे पंजाब के वजिर आला में एक निया नाम आगया है सब्तैन चान जान से हैं कौन है सब्तैन खान का सीरिस कैंडिडेट हैं नहीं है अलीम खान कहांगे क्या उनका बन मेंसाद मौजूद है हामिद میर साद किसी तारूफ के मौताज नहीं और मुशर अवजदीय भी तोजिदेर में हमें जाइन कर रहे हैं हमें लेक में स्टार्ट विद यू जाजी साथ आ जाए हैं आप हमेशे ही लेट आते हैं आज आजए हैं दुनिया को पता लगना चाहि है जो आणसे हैं माशहाला मैंने ने दिक्ता थे मैंने इंको इक्स्पोज किया आगले पहो अच्छा किया यह हमें यह लिजेतों हमेशा बूला हमेशा इस से पहले आ जाए यह जाए आपने भी बुला उतना जा सुनता धुनता जा यह अब ने फिलाल तो मैं ये कहूँगा कि ये जो आपोजिशन का जो ग्रेंड एलाइंस है इसने जो कल बड़े बड़े जो अनौसमेंट्स किये हैं तो ये जो अनौसमेंट्स किये हैं इसमें इन्होंने कुछ चीज़ें आपको बता दी हैं और कुछ चीज़ें इन्होंने खुद ही आ वक्त ये कहा जा रहा है कि ये Grand Opposition Alliance बन गया है। भाई इस Grand Opposition Alliance की अब तक दो मिटिंग्स हो चुकी हैं। दो सो कॉल्ड A-P-C's होई हैं। दोनों में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेर परसन बलावर भुटो जर्दारी और शिरीक चेर परसन आसिफ ली जर्दारी शिरीक नहीं हुए। उन्होंने इसलामबाद में बलावर भुटो जर्दारी से मुलाकात किया है। उन्होंने क्या समझे रख्या पीपल्स पार्टी को? कि वो इसके जरीए यूस्फ रुजा गिलानी और खुर्शीद शाह और शेरी रिमान के जरीए पीपल्स पार्टी को अपनी जेमें डाना मुझे आपकी बात से ये लग रहा है जैसे बलावर और जर्दारी साहब की इसमें बलावर और जर्दारी साहब एक पेच पे हैं लेकिन आपको ये सुनके बहुत हिरान की होगी बलके कहिका ना लगा देना यार आपका लाइप प्रोग्राम है कहिका नहीं ना लगाएंग تھے یوسف رضا گلانی اچھا میں آپ کے اس میز میں مکہ مار کے یہ کہہ رہا ہوں یہ میں دعویٰ کر رہا ہوں کہ بلاول بٹو زرداری جو اسلام آباد میں موجود تھے اور سردار عیاء صادق جو اسلام آباد میں موجود تھے اور شباز شریف صاحب جو اسلام آباد میں موجود تھے یہ سارے لوگ اسلام آباد میں تھے کل ان کی نہ بلاول سے ملاقات ہوئی ہے نہ ٹیلی فون نے گرابتہ ہوا ہے اس کو دوپہر ایک بجے کہا گیا जिए चार बज़े एक APC है तो उसने का भाई आप किस तरह के लोग हैं कि आप मुझे दुपैर को एक बज़े बता रहे हैं एक बज़े उसको बताया गया है यह आप सीरियसनेस का अंदादा लगाएं कहते हैं ग्रेंड ऑपोदिशन एलाइंस ग्रेंड ऑपोदिशन एलाइ कोई सुना है गेम भी कोई हुई है सदर के नाम के उपर वही मैं बताया लगा हूँ आपको दो चीजों पर पे पीपल्स पार्टी और नून लीग के दिर्मियान मामला तैह नहीं पारे जब तक इन दो चीजों पर मामला तैह नहीं पाते तो यह ग्रेंड ऑपोदिशन एल और बलावल नहीं आते उस मिटिंग में किस तरह तैह होगा फिर क्या हुआ फिर नून लीग ने अपने तौर पर ही यूसुर जगलानी साब को आफर मार दी कि हम आपको सदर पाकिस्तान बनाते हैं अच्छा अब वो जो हैं उस पे राजी हुए हैं नहीं मुझे नहीं पत यह अच्छा लेकिन पीपल्स पार्टी के एक सीनियर हनमाँ को जब यह पता चला तो उसने कहका लगाया आप नहीं लगाना आज कहका उसने कहका लगाया और कहका लगा एक कहता है यह सदर का खाप दिखा रहे हैं यह हमारे यूसुर जगलानी साब को नंबर तो पूरे न हमारे नंबर से बात कर लेते हैं यह राइट मैंने हमने तीन मेरी रिसर्च टीम ने मुशरफ इस पर गुछ तीन जावियों से हमने रिसर्च की और रहे बहुत कंसर्फटिव कार्ट चांट करके minimum जो बन रहा है इस वक्त as we speak कोई 178 बन रहा है इनका PTI का strength national assembly में जो 181 तक जा सकता है और maximum जो इसमें बनता है opposition का 159 बनता है ठीक है 181 से दो माइनस हो जाए 179 159 में से दो मिर्कल जाए 157 यह है maximum सारी आप percentage डाल के इतने इन पर आजाएंगे और ब्रेक अप में इतना लंबा लोगों याद हो गया जबानी क्या बताना कि आप इसमें हमने जाए गिलानी believe it for a minute कि मैंनों कुछ सदर बना सकता है numbers ही नहीं है सेनेट के चेर्मिंके समझ आती है इनके पास 68 opposition के पास 68 members guaranteed है कल चाहें वो मुझाए नहीं एक सब्सक्राइब कैसे अगर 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 यह मिल के खेल रहे हैं तो यह जो आप अगर मिल के खेल रहे हैं आप लगता है आपने हलांके ज्यादा टाइम हामिद मीर साथ गुजा रहा है मैंने तो कम टाइम मुझे तो उन्होंने डांटी है इस दफा मतलब आते वे छोड़ी सी चीज़ पर आप जिस तरह भी डांटें नहीं नहीं कोई बात नहीं लेकिन आप उनकी बात अभी तक जो है आप समझने में आपको मसला हो रहा है शायद है नियुक्त in today on a serious note what is going on यह थो किसी को नहीं पता है था मैरे सभाल करता है मुझे लगता है, मुझे लगता है, People's Party ने, seriously they are playing with them, mock कर रें इनको, इन्होंने पहले, Fadal Rahman साब आए, उन्होंने का कोई नी बैठेगा, एटजाज होगा, यह होगा, उन्होंने का कोई नी बैठेगा, नी नी बैठेगे, अच्छा, PMLN ने का हम ओत नी उठेगे, उन्हें और इसकी वज़ा तो, इन सारी जमातों के अंदर भी दिगर ऐसे लोग हैं, जो MNA ना बनना उनके लिए, खास दोर पे एलेक्शन जीतने के बाद, बिलकुल उनको, उनको acceptable नहीं है, लेकिन यह जो, इनका इखटा होना है, जो हम बार बार अस्यूम कर रहे हैं, कि PPP और PML के लिए वोटिंग करते हैं, यह ज़रूरी नहीं है कि वोटिंग वो सेनट के चेर परसन के लिए होगी, और यह जो चेर परसन वाली जो अलाइनस होती है, यह ब्रेकप होता है, वो फिर से जो है, सदर के एलेक्शन में जो है, इसकी भी कुई गैने ही है, तो, और इसमें जो चीज हमने देखनी है वो ये के PPP को इस वक्त क्या इंटरिस्ट है, PPP क्या चीज चाहती है, वो उसको प्राइम मिनिस्टर्शिप तो नहीं मिलने वाली है, जाहर है, शायद कुछ मिनिस्ट्रीज भी उसको ना मिल सके, क्या कोई और ऐसी चीज है, जो दर्कार है, बता द का ये ख्याल है कि इनको लाने में हमने बहुत रोल प्ले किया, अगर हम ब्लोचिस्तान में नौन लीकी गौर्मन्ट टॉपल ना करते, वहां पे क्राइसिस क्रियेट ना होता, वहां से सेवन इंडिपेंडेंट्स जो है, वो सेनेटर ना बनते, तो उनमें ये आये, तो हम अबर हाउस अफ दा पार्लिमेंट, उस पे उनका कबजा हो जाएगा भारी, वहां पे नंबर नून लीका ज्यादा है, चेर्मेन उनका आजाएगा, वो कहते हैं, इसके बदले में आप कौमी संबली में आपोदीशन लीडर ले ले लें, ने लेकिन मुझे एक बात बता है इस वोटिंग में आए, नेशनल सेमली की, तो इसके अगेंस अब बात में आप सेनेट सेमली की आएगा, वो तो बात में होना है ना, लेकिन उससे पहले फिर पीपल्स पार्टी गंदी हो जाएगी, पीपल्स पार्टी तो अल्रडी गंदी हो चुकी है, बलोजस्तान में जो उना ने किया था, बहुत गंदी हो चुकी है, इसलिए वो फोंक फोंक के कदम रख रहे हैं, कि पहले हम किसी और के आथों गंदे हुए हैं, अब ये शबाज शरीफ जो कहता था कि जर्दारी का पेट फाड़ के मैं अर्बोर बे निकाल लूँगा, अब इसके आथों पसंदी है, उसकी बड़ी उसके पीछे एक रीजन है, कि शबाज शरीफ साब कभी मगदूम एमद ममूद को मिलते हैं जाके, कभी यूसफ रुजा गिलानी को मिलते हैं जाके, कभी किसी और को मिलते हैं, ना उन्होंने जर्दारी साब से राबता किया, ना बलावल बुट کے پاس اختر مہنگل کے پاس اختر مہنگل کے پاس ایک اس کا ڈیلیگیشن گیا تھا سن پیپلز پارٹی کے بھی لوگ تھے نون لی کے بھی لوگ تھے دو دن بعد کل رات کو مولانا فضل الرمان صاحب نے بڑی لمبی گفتو کی ہے میری آج دوپیر کو بھی اختر مہنگل صاحب سے بڑی تفصیلی بات کی ہے میری ان کے ساتھ کل بھی بات ہوئی تھی دیکھیں اختر مہنگل صاحب جو ہے نا میں تو یہ صاحب صاحب آپ کے پروگرام پہ کہہ رہا ہوں وہ کہتے ہیں جی ووٹ میں دوں گا مجھے میسنگ پرسن دے دو نہ وہ ان سے وزارت مانگتا ہے نہ چیف منسٹری مانگتا ہے نہ کچھ اور مانگتا ہے کہتے ہیں ہاں ووٹ دے دوں گا میرے پاس ہیں ووٹ تین قومی سمبلی کے آٹھ بلوچتان سمبلی کے مجھے میسنگ پرسن دے دو رات کو مولانا فضل الرمان گے کہ جی آپ بنی گالا چل کے نہیں گئے بہت ہم آپ کو سلام پیش کرتے ہیں آپ بہت زبردست آدمی ہیں اب آپ آپوزیشن میں آ جائیں انہوں نے کہا اچھا مجھے یہ بتائیں کہ یہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی اور آپ آپ مشترکہ علامیاں جاری کریں گے کہ بلوچتان کا سب سے بڑا بسلہ میسنگ پرسنز کہا اور اختر مینگل جو وہ صحیح کہہ رہا اور ہم اس کے پیشے کھڑے ہیں انہوں نے کہا میں سوچ کے بتاؤں گا آپ کو چلے گے واپس نہیں ہے تو میسنگ پرسن دوستہ کسی پلیٹیکل پارٹی کے پاس نہیں دلوائیں گے کیسے نہیں آپ مطالبہ تو کر سکتے ہیں نا عمران خان صاحب جو ہیں وہ اگر سردار یارمد رند کو بھیجتے ہیں اس کے پاس اختر مینگل کے پاس تو یارمد رند نے کل جا کے بتایا عمران خان کو کہ اختر مینگل کا مین ایشو یہ ہے تو عمران خان نے کہا کہ ہاں میرا بھی یہ ایشو ہے میں نے بھی اس پر بڑی بات کیا ہے میں کوشش کر سکتا ہوں لہذا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ پی ٹی آئی میں سے اور آپوزیشن کی یہ الائنس میں سے جو بھی پہلے سٹینڈ لے لے گا مسنگ پرسنز کے ایشو پہ اختر مینگل اس کے ساتھ کھڑا ہو جائے گا دیکھیں لیکن یہ تو بڑا واضح ہے کہ یہ جو باقی حکومتیں ہیں پچھلے دس سال سے تو یہ جو ہے ان کی حکومت تھی پہلے پی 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 کی اس کے بعد پی ایم ایل نون کی جماعت یہ تا ایکشن ورژن لے لیں فواد بھی ہمارے ساتھ آگئے ہیں فواد چودہ ہی ہمارے ساتھ ہیں جب پی ٹی آئی کی بات ہو رہی ہے اختر مینگلز ہی بات کر لیتے ہیں پھر ایک کے بعد ہمارے ساتھ رہی ہے اسلام علیکم فواد آپ سے پہلے وہ بات نہیں پوچھ رہی ہے چیف پنجاب کی وہ تو ابھی آپ نے پہلے اسٹیٹمنٹ دے دی ہے میڈیا میں کہ جی ہو تو جو کرنا عمران خان نے کرنا سن نہیں پتا تو اس لیے وہ تو ہم نہیں کرتے بعد یہ بتائیں یہ بالکل صحیح سٹیٹمنٹ دیا یہ بتائیں یہ اختر مینگل صاحب نے ایک ہی مطالبہ میں رکھا ہے کہ مسنگ پرسنز مجھے جو واپس دلوائے میں اس کے ساتھ چلتا ہوں تو جب آپ لوگ کا بھی چھے نکاتی اگریمنٹ ہوا ہے اس جس میں مسنگ پرسنز آپ لوگ کیسے دلواؤ گے واپس یہ مسنگ پرسنز کے اوپر ہمارا اکرانہ ہے اور اکان خان صاحب نے یہ کئی دفعہ یہ فیڈ کیا ہے کہ ہم اس پرنسپل کے اوپر نہیں کریں گے اور جو لوگ جو مسنگ پرسنز ہیں ان کو جو ہے وہ قانون کے مطابق جو ہے وہ دیلی کیا جائے گا تو پرنسل کے ساتھ میں کسیم کی بھی کوئی تکیلی یا کسیم کا بھی کوئی معمکہ ہے تو اس لیے مجھے لگ رہا ہے کہ مجھے لگ رہا ہے کہ جنجل صاحب نے اس طرح زمان کی پہنچا ہے سمجھ نہیں آرہا ٹھیک طرح لیکن ان کی جو بات مجھے سمجھ آئی ہے وہ صحیح کہہ رہے ہیں کیونکہ مجھے یاد ہے کہ عمران خان صاحب نے دوزار تین میں پہلی دفعہ فلور آف دی ہاؤس پہ نیشنل اسیمبلی میں مسنگ پرسنز کا ایشو ریز کیا تھا دیکھیں گا دوبارہ مجھے میں سبتہان گا جنجل صاحب نے جب دوزار چھے میں ڈیفینس آف ہیومن رائٹس بنا کے اور مسنگ پرسنز کے لیے آواز بلند کرنی شروع کی تو عمران خان تھے اور خواجہ آصف ان دو بندوں نے دوبارہ پارلیمنٹ میں اس پہ بات کی تھی اور عمران خان تھرو آؤٹ اسلامباد میں جو مسنگ پرسنز کے لیے کیمپ لگتے تھے تھرو آؤٹ عمران خان پی ٹی آئی بھی ان میں جاتی تھی عمران خان بھی ان میں جاتے تھے بعد میں اس میں نواز شریف بھی آئے تھے تو یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ عمران خان کا مسنگ پرسنز کے ایشو پہ ایک کنزسٹنٹ سٹینڈ رہا ہمیشہ سے رہا ہے اور وہ اس پہ آج تک قائم ہے اور یہی میں کہہ رہا تھا کہ جو باقی جماعتیں ان کو موقع ملا ہے حکومت کرنے کا اور اس بات پر اس ایشو پر کوئی نہ کوئی آگے سٹیپ لینا کسی نہ کسی طرح کا جو ہے سگنل کرنا کہ یہ ایشو ریزولف کرنے میں ان کی کوئی بھی دلچسپی ہے ہمیں دس سال تھے اس میں زیادہ جو ہے چودری افتخار چیف جسس چودری افتخار صاحب نے کہیں زیادہ اس پہ موسر یا سٹرانگ پوزیشن لی تھی اور پچھلے پانچ سالوں میں جو پوزیشن لی گئی اس پہ وہ پی ٹی ایم جیسی جو تنظیم ہے انہوں نے زیادہ لی اس میں بھی اگر آپ واقعی دیکھیں کہ کونسی جماعتیں جو ہیں انہوں نے رابطہ پہلے کیا اور انگیج کیا اس میں بھی پی ٹی آئی آگے آگی تھی جو علی وزیر کی سیٹ ہے اس میں پی ٹی آئی نے وہاں پہ کینڈیٹ جو ہے ادھر وڈروک کیا آپ کہتے ہو کہ یہ چاہتے ہیں چیئرمن سینٹ اس کے لیے زائرین کو پی ایم ایل ایم کے ووٹ چاہیے اگر اگریمنٹ ہوتا ہے تو اس سے پہلے پیپلز پارٹی کو اس موک ایکسرسائز میں حصہ لینا پڑے گا نیشنل سیملی میں سپیکر کے الیکشن میں پرائم نسٹر کے الیکشن میں وہ ڈالنا پڑے گا نہیں موک ایکسرسائز نہیں ہے موک ایکسرسائز ان سے اس سنس میں کہ اس میں مار پڑ جانی نمبرز نہیں باتتے میرا سوال جو ہے دیکھیں اس میں ایک چیز آپ یہ میں رکھیں مار پڑے گی پرائم نسٹر کے الیکشن میں स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के एलेक्शन मार नहीं पड़ेगी इसलिए कि उसमें सीक्रेट वोट आ और वो उसमें ब्रेक्ट्रू हो सकता है कोई नो कोई यह आप कोई दमक चमक की बात कर रहा है यह मैं इसलिए बात कर रहा हूँ कि मेरे साथ पीटी आई के कुछ लोगों ने बात किया है उन्होंने क्या जी देखें हम मेडिया पे नाम सुन रहे हैं मुहमंद मिया सुम्रो स्पीकर नैशनल सेंबली तो अगर यह आएगा और डाक्टर आरेफल भी नहीं आता और शफकत मूद नहीं आता हमारे पराने बंदों में से कोई नहीं आता हम तो नहीं वोट देंगे यही क्रैक्सिस पंजाब में चल रहा है बड़े पीटे के लोगों से मेरी बात थी हुना का कि जी हमने पर्वेजलाई को वोट नहीं डालना अगर पर्वेजलाई को उन्होंने स्पीकर लाए वहां भी सीकर्ट वोट होना है हमने नहीं डालना चले प्राइमिस्टर के वोट पर आ जाते हैं अगर ये प्राइम निस्टर के लिए वोड डाल देते हैं नवाज शरीफ साब के कैंड़ेट को शभाज शरीफ होंगे ठीक है ना और इनकी दो बारी बात में आनी है जब सेनेट चेर्मन की बात आएगी क्या इतना इतमाद है इनको कि अगर इनों नियुकर जिस दिन पीपल्स पार्टी ने वोड डार शरीफ साब को जो पीपल्स पार्टी के साथ होनी है वो तो होनी है सब को पता है और कल को अगर PMLN ने ते जो शबाज श्रीम के साथ होगी जो कदर हमें पेट फार दूँगा चले दोनों के साथ होगी ना लेकिन इनका तो वोड डाल गया इतना इतमाद है कि ये कि वो PMLN जौंसी है वो काईम रहेगी इनको वोड डालने के लिए सैनेट के अंदर प्रूस है कि इस तरह एक कुर्बानी दे के एक बहुत बड़ी कुर्बानी देगी मुस्लिग नौं तो इससे एक एक ऐसे आपोजिशन एलाइंस की बन्याद पड़ जाएगी जो पिर आने वाले वक्त में इमरान खान को मसलसल टीज करता रहेगा परिशान करता रहेगा बार बार थरीकेत में इतमाद की तलवार लटकेगी और इस पहले फेज में तो शायद शबाज शरीफ साब को कुछ ना मिले लेकिन उनका एक ख्याल है कि फिर छे मीने के बाद फिर एक साल के बाद इमरान खान ने कोई ना कोई इतहादी उसे जरूर नराद होगा को तीन वोटों व सब्सक्राइब को मारे ना क्याते है बड़ी आपने कल क्या कहते है बड़ी शॉकिंग प्रेस कॉन्फरेंस की जब आपने कहा कि PMLN का प्रेजिडेंट के प्राइमिरिट के के चैनडियेट को आप वो डालेंगे और फिर आपका होगाद डेफिरी स्पीकर तिया मेमें का हो नहीं नहीं मारी साथ इजाज़त दें आप पड़े कि MMA आपको यादे जे-ई-उ-I हमारे साथ coalition में थी हुकूमत पे हमारी principal position बिल्कुल है हम कर लद अब तंदीमों से बिल्कुल बात चीश नहीं करते और जो लोग हमारी party में उनसे हाथ भी मिराते हूं तो चार्ची किया ज position है और हम ही आइथिंक अप रह गए हैं जिन्होंने लिए है तो प्लीज यह जहां तक जे-ई-उ-I और जमात इसलामी जमात इसलामी मेरे साथ सेनेट opposition में हैं वो मेरे साथ ही बैठते हैं मैं ही उसक्त बेंचिस की लीडर हूं तो हमने हमेशा जो मेंस्ट्रीम इसमें स्या position हैं अब हम जो भी situation है हम कोई इस वक्तिदार की जंग में नहीं हैं हमने कोई इस तरह हविस नहीं दिखाई हम इस वक्त clarity से कहना चाते हैं कि जी जो results आएं इनको हम इन पर बहुत इतजाज हैं हमें और जो तन्जीमें इस वक्त आ रही हैं जिनको objections हैं joint results को और इस तरह के direction को मुस्तरित करते हैं वो हमारे साथ आके बेढ़ें मैं मैं लेकिन आप से पूसरा हूँ जो आपका stance था PMLN के ओपर जरदारी साब ने कहा बिलावल भुटो साब ने कहा नवाज स्टेप डाउन करें उनके स्टेटमेंट्स हैं कि यह 30 साल से मुल्क को लूट के तबाह कर दिया इनोंने और डिजर्व टू बी इन जेल अब आप उनी के छोटे भाई को जब प्राइम निस्टर लेक करने के लिए वोट देंगे तो कहां गहीं वो सारी बाते हैं क्या यही वज़ा है कि ना जरदारी साब ना बिलावल साब ने दोनो एपी सी जॉइन में खुद प बनते हैं, जब आप किसी भी इस सिचुएशन में जाते हैं, बेखे पार्लिमान में यह होना पड़ता है, आपको ट्रेजरी और rito में तेफरीक करनी पड़ती है, आप ये लामहाला आप सक्सेम हो जाए तो फिर आप सक्वियर जे रहे होते हैं हको अग्याओ को। एक लाए अमन होता है पार्लेमान में हर जगा इस बड़ मतलँ पीटी आई लीट बैटी वीटी शेरी एमान साहिवे मुझे सिर्फ यह बिताईए कि क्या इसका मतलब है क्या इसका मतलब है कि सियासत के अंदर इखलाकियात की कोई जगा नहीं है दर इस दो साइच थिंग हम उन्हें सपोर्ट करें नहीं मैं कह रहा हूं मैं कह रहा हूं कि आप ने जो प्रिंसिपल पुजिशन लीवी थी पीमलन के ऊपर और आपके तो लीडर्शिप ने उनके सैकिंग डिमांड की उनकी जेल जाने पर उनका बिलकुल ठीक हुआ है कि एक क्राइम की पुनिश्म होती है कि आप एंटी टेरिस्ट इस पर ना लगाएं उनसे पहले हमने दोनों ने बोला था सैनेट में कि ये जो है जितना भी अमल किया जा रहा है यूमन राइट्स के हवाले से जो स्यासी वर्कर हैं उनको तब हमने बिलकुल अबाद उठाई और देखियो ऑपोजिशन ह होती है आपको आपको तफ्रीक नहीं कर आप दराड़े नहीं दा सकते हैं अजरी अप से लास्ट वन वो लास्ट वन क्वेस्टिन कहा ये जा रहा है कि आपका कुट फ्रोक हो ये है कि आप यहाँ पे वोट इस तरह करेंगे नैशनल सैंबली में और इसके अगेंस्ट पी- ये प्राइम निस्टर वाला एलेक्शन ओपन वोट है इसमें डेफिनिटली शिकस्त हो सोगती है तो क्या ये क्विट ट्रोको है इसके अगेंस्ट आपके साथ गैरंटीड हो गया है कि सेनेट चेर्मिन का अगर आप उसमें वोट मिलेगा नहीं एसमें माड़िक साथ कहीं बात नहीं आई है अभी सेनेट की तो बात भी नहीं हुई है इस वक्त हमारे सामने चेर्ज जो है मरहला जो है वो हमारा प्रीपस पाड़ी का वाज़े अजेंडर रहा है एक हम चाहते हैं कि सारे मेंबर्स जो भी है जितनी भी बलड भिर के है एक बहुत ही मुश्किल एलेक्शन के जो हम वाजरत ओर पर कhi कह रहे हैं कि इसमें मदाखलत हुई है रिगिंग हुई है और हमने बदब देदा हर कि सम्की रिगिंग हुई रिपोल हुई है बोलिंग propose पे हुई है और इस शाने चाहिए नियुक्त ठाप्टिशन तूटने नियुक्त तूटने नियुक्त अप मुझे इसके साथ ही ब्रेक लेनिये लिए मैं जाने से पहलों छोड़ी जारहू आप दोनों से आ के इसे बात करेंगे मिशरफ आप से उन्होंने का है कि हम आपकोजिशन टूटनी नी च हो रही है ना चले इस ब्रेक लेते हैं ब्रेक शबाद आगा फिर मैंने आपको और भी एक दो अंदरी खबरें शार मैं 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 उनको कॉंटेस्ट नहीं किया शबाद शरीफ साहब ने ओपन ली एपी सी के जलास में काया कि हमें चेर्मेंट सेनर का ममला तैक करना चाहिए लिए ठीक है चाहिए प्रेक के बाद मारे साथ रही है जी वेलकम बैक तो दे शो ब्रेक में जाने से पहले आपने डिटेल बात सुनी शेरी रिमान साहिबा की सब कुछ लेकिन मैं उदर बात करने से पहले दो चीजें फॉरी तॉप में डिसकस करना चाहता हूँ एक तो पंजाब के चीफ मिनिस्टर वाला इशू इंडिकेशन जियारी के अलीम खान जो है उनका बड़ा इंक्रीजिंगली मुश्कल होता जा रहा है उनका बनना और शायद ये आठ अगस को जो नैप के सामने उनकी पेशी है उसमें काफी चीज़ें क्लियर होंगी क्योंकि मेरी इतला के मताबक आखरी मीटिंग में भी इमरान खान साहब ने उनसे कहा कि आप या अपना नाम कलेर कराएं या आपको ऐसा तरीका बताएं किस तरह आप हो सकते हैं क्योंकि जब तक आप टेंटेट हैं बड़ा मुशकल है मेरे लिए तो दो लोगों के नाम रेस में और शामिल हो गए हैं जैसे आप जानते हैं लहूर से मिया असलम अकबाल साहब हैं ये तीन दफ़ा अलेक्शन जी चुके हैं ये मिनिस्टर फ़ टूरिजम भी रहे हैं दोजाद दो से दोजाद साथ तक पीमल क्यू के साथ इनों का काम किय लेकिन दोजाद तेरह में इनों पीटिया पे लड़ा एक निया नाम सब्तेयन खान साथ ये एंपिए हैं पीपी एटासी से मियावाली से ये मिनिस्टर फ़ फूर माइन्स और मिनरल जो भी रहे दोजाद दो से दोजाद साथ ये पीमल क्यू में थे फिर नाइटी साथ वो चाहते हैं कि सीट रोकी जाए हमें साथ कौन आ रहे हैं और कुछ बातें चल रही हैं कि शायद अगर वीक चीफ मिनिस्टर आया है इन में से कोई तो गवरनर ब्रा कुछ स्टॉंग आ रहा है कुछ साथ की बातें सुन रहे हैं आप लेखें चीफ मिनिस्टर पंज पूलियो उसके उपर वो मशुरा कर रहे हैं लोगों से शाहमुद कुरेशी को उन्हों ने ये काया कि आप फॉरum ministry ले ले लें शाहमुद कुरेशी साब कह रहे हैं मैंने चीफ मिनिस्टरी लेनी है इमरान खान साब ने उनको yes नहीं किया चाहिए मैं आपको एक अपनी इंफिर्मेशन दे देता हूँ कि इमरान खान साब ने दो तीन बड़े एहम लोगों को ये बात किया कि आज कल एक तुम्हें टीवी नहीं देखता, मैं बहुत मस्रूफ हूँ लहादा टीवी पे तुम जितने मरजी खबरें चलवा लो कि मैं चीफ मिनिस्टर बन रहा हूँ तुम चीफ मिनिस्टर नहीं बनोगे एक दूसरी बात उन्होंने कहा कि मेरे पास 115 सीटे हैं और सफार्षें तुम लोग इस तरह किरा रहे हैं जिस तरह के मैंने 500 मिनिस्टर लेने हैं तो मुझे मेरेट पर बनाने दो और चीफ मिनिस्टर पंजाब जो है वो एक सरप्राइज होगा आप लोगों के लिए लेकिन ये आपकी बात बिल्कुल दुरूस्त है कि उसके साथ कंबिनेशन बनेगा एक स्ट्रॉंग गुवर्नर का गुवर्नर ऐसा बनता होगा जो पॉलिटिक्स को समझता है जिसके पास एड्मिनिस्टर भले जो है कोई शरीफ आदमी हो सर एड्मिनिस्टर एक्सपिरियंस किसके पास है पंजाब असेंबली में जो पी टी आई के जो लोग है उनमें एड्मिस्टरिटिव एक्सपिरियंस पंजाब का किसके पास है पंजाब वालों को छोड़ दे ना कोई कौमी असेंबली वाला भी तो आ सकता है कि ये हो गया तो वो हो गया अच्छा गवर्नर के लिए कोई लाइक्लिक कैंडिट है कोई पॉस्पिलिटी है गवर्नर के लिए दो तिन लोगों के नामों पे गौर हो रहा है उसमें गुलाम सरवर खान साब भी है जो दो कौमी सेंबली के हलकों से जीते है लेकिन मसला याँ है कि फिर न को दो कौमी सेंबली की सीटें खाली करनी पड़ेंगी और प्यूटी आई को नैशनल सेंबली में इसमेली की सीटοई की बड़ी तो अच्छा है जो आयन इसलिए नहीं करेंगे चौई निसार साथ किए वो बड़े असूल पसंद आदमी है और उन्होंने एक बियान दिया था मैं थूक के चाटता नहीं तो उन्होंने का था ये शेर नहीं ये बिली है और ये बला जो है ये बिली और बला इसको अवाम मस्तरत कर देंगे तो वो थूक के चाटते नहीं ये नहीं चाते है ये चाते हैंगे क्यों ये ये पिंडी का बड़ा इंटरिस्टिंग डाइनामिक है मालक ये आप देखें ना कि घुलाम सर्फर साब अगर वाकिए दोनों सीटें विकेट करके जाते हैं शेख रशीद साब की एक सीट जो ए अगर तुमने उसको फिक्स करना है तो शेख रिशीद को इंटियर मिनिस्टर लगा रो कैरी करें अचाट दो अपॉइंट में आप देखें करूँ इंटियर मिनिस्टर के लिए तो हमने मेरी बड़ी सर्टिफाइड इतला है कि इमरान खान साब ने आफर किया है अपना प और दूसरे मौनाना फजल एमान है वो लोगों को कहते फिरते हैं कि मुझे बनवादे सदर वो तो 2002 से और पहले किस तरह बता चली है हमारे एक दोस्ता हमने बढ़ाई है और उनका वो फजल एमान सा को बहुत अची तरह हैं जानते है और अगर आपने में तांग किया तो आप उनको बच्पन से जानते हैं इसलिए तो एक इंकार कर रहा है एक उसके पीछे भाग रहा है तो इस वेरी इंट्रस्टिंग लेकिन एक चीज़ एड्मायर करने वाली है जो परवेज खटक को मना किया जा रहा है कि वो के चीफ मिनिस्टर नहीं बन सकते यह बन्यादी है यार उन्होंने जौसी टू थर्ड मिजॉरिटी वहां से पार्टी जीत गई तो चीफ मिनिस्टर का क्रेड़िट मिलना चाहिए उसको उनको फारिग कर दीजिए लेकिन आप ये भी देखें कि किन चीज़ों पर जो है अगर डिलिवरी पर है तो शाराम तरकाई जो हेल् इन चीफ खान बिलिवरी का तो उनके जिम्मे जाता है अगर उनका वो है बला है और इमरान खान है जो मैं समझते हूं शायद सबसे बड़ इस बड़ा तो फिर इमरान खान को जाता है ये सारे सब ये तो आन दे रेकर्ड कह चुके हैं कि ये जो बड़ा वोट मिलाई लिस यह चौथी इनकी जमात है जो पंजाब का डानामिक है वो एक तरह से बड़ा सिमिलर है जो 2013 में इनका के-पी का डानामिक था यह पहली दफ़ा हुकूमत बनाने जा रहे हैं सूबे में और इनको जो मैंने सवाल वो जो अड्मिनिस्ट्रिटिव एक्सपिरियंस का पूछा न को इन्टीरियर चला सकते हैं नहीं बिल्कुल चला सकते हैं को सदर बनना चाहिए ना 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 क्यों इन्टीरियर इससे बेटर क्या होगा कि एक पखतून जो चीफ मिनिस्टर रह चुका है जिसने डिलिवर किया है फ्रम दी एंगल के जो इनका धरना था दूसरा वाला जो रुक गया लेकिन जिसकी वज़ा से पैनमा केस जो है सुप्रीम को यार आप उसमें परवेश खटक ने ये दिखाया है कि एट लीस्ट उस वक्त तक और मैं समझता हूँ आज भी जो सेंटर अफ ग्राविटी है पी टी आई की और अमरान खान की सपोर्ट की वो पखतून ह मैं से बड़े इस्तराम के साथ थोड़ा सा डिसेगरी करूंगा इसलिए कि मैंने भी इलेक्शन से पहले बहुत चकर लगाए हैं सूबा खैबर पक्तूनखा के मुक्तलिफ इलाकों के देखें ये पी टी आई जो है वो इमरान खान की वज़ा से मकबूल है आप शावर शे हैं कि जो सेनेट का अलेक्शन था उसमें जो प्रवेस खटक साब के बीस एमपीए हैं वो छोड़ गए उनको उन्होंने उनकी मर्जी के लोगों को वोट नहीं डाले और इमरान खान के उस एक एक्शन ने पी टी आई को हुमिलेशन से बचाया और पी टी आई को पापुल खबर चल रही है पी एमल लोगों ने मेरे प्रोग्राम में ये कैपिटल टॉक में कल गुलाम सरवर खान साब ने ये बात किया है इसके लावा मुझे पी एमल एन के लोगों ने मेरे से बात किया है और इसके लावा मुशरफ जादी साब फॉरवर ब्लॉक के जो दो एम प एक जबाने में तो जमीर के वाज बनी साथी जनरल जमीर बैटे होते हैं सारे कहते हैं अब दुनिया में नहीं रहे तो आप जमीर दूसरा है लेकिन एक मुस्लम लीक के अधर शरेफ एक है एट मेंबर ओथ कमेटी मुझे नहीं पता किते लोगों के इस बात का पता है एक मेहसंस की तरह कोर का एक ग्रूप था उसमें रिसेंटली एक साथ ने जॉइन किया उनको बड़ी जल्दी रिसेंटली और वो मुशरफ के साथ भी रहे क्यूब में भी रहे काफी जगा रहे और सुना वो भी बड़े एक्टिव हैं और जब आपने का ना नाम निकलेंगे तो वो भी उस कोर कमेटी का एक शक्स उसमें निकलेंगा आपके नाम क्यों ने बता रहे हैं आपके जो ग्रूप के पुराने दोस्ते हैं आपके जानने वाले ब्लॉक में आएंगे तकरीबन छे लोगों का मुझे पता है छे MPS और मैं श्रबाश श्रीप साथ के साथ ये जिया कि जी फर बलॉक बन रहा है उन्होंने डिनाय कर दिया लेकिन फिर उन्होंने का हो भी सकता है अब हामेद हम क्या देख रहे हैं हम देख रहे हैं पंजाब में पीटिया की गवर्मन्ट हम देख रहे हैं सेंटर में पीटिया की गवर्मन्ट हम देख रहे हैं कि ड्रामा चलेगा एलेक्शन होगा डिप्री स्पीकर स्पीकर उसका स्पीकर में क्यूंकर खुफिया वोट है उसमें गेम आगे बीचे हो सकती है प्राइम मिनिस्टर इस आलमस गारेंटीट और दूसरे पते लगे में हैं सेनेट चेर्मेन के लेकि जिसना लोग कहते हैं के सेनेट चेर्मेन तो संजरानी तो जी वो ऐसे शरा करते हैं न इन लोगों ने लगाया है इन्हों ने बनवाए अगर वाकिए स्टैबलिश्मेंट ने बनवाए है तो फिर इस्टैबलिश्मेंट इसको तने अराम से हटने देगी अच्छा ये आजकल बड़ा असान हो चुका है कि आप हर चीज़ इसमें इसमें डाल दें और उसके बाद कॉलम लिखें कि जनाब मेरे पे बड़ा प्रेशर है और आपका प्रेशर वाला कॉलम छब भी जाता है और आप कहते हैं जी मेरे पे बड़ा प्रेशर है फिर आपकी इस हर बात जो है वो टीवी पे ऑने प्रेशर है अपना बसंद भी बढ़ता है मेरे ते बड़ा प्रेशर है अच्छा अब आपने बात कर दी है ना अब देखे ना हमारे नून लीग के बहुत से दोस्त कहते हैं जी ये खलाई मखलोग जो है इसने अमरान खान को ये मैंड़िट दिलवाया तो अगर उन्होंने मैंड़िट दिलवाना ही था तो 115 सीटे अगर उन्होंने दिलवाई है त और वो अगर काम्याब होना चाहती है तो उनको ऐसे फैसले करने पड़ेंगे जिस से पबलिक सपोर्ट उनको मिले पबलिक सपोर्ट की मदद से वो इतनी बड़ी आपोडिशन का मकाबला कर सकते हैं अगर उन्होंने भी पावर पॉलिटिक शुरू कर दी कंप्रोमाइजि खान जो है वो अगर उवजे वो के ते जा गाऊख तो प्राइम पर बेन और चले जाते हैं आप बहले कहें किए यार यह कौस्मेटिक किसम के वादें लेकर इसका फरक पड़ेगा और फिर इसी तरह कुछ फॉरन पॉलिसी इशुज आएंगे विर्वरनिस्टि इस प्रे क मैं नहीं कहता कि इमरान खान को कोई पॉपलिस्ट किसम के फैसले करने चाहिए लेकिन अगर उसने ऐसे फैसले किये जो पाकिस्तानी अवाम की आर्जों और अमोंगों के मताबिक हों खान को किसमीर के इशू पे अघर उनकी पॉलिसी वो होगी जो नवाज रिखी पॉलिसी हैं वो अनपॉपलर हो जाएंगे अगर उनकी पॉलिसी वो होगी जो आएन पाकिस्तान में लिक्षान हे जो ओनी चाहिए और होनी चाहिए तो फिर मैं यह समझता हूँ कि उनको पॉबलिक स्पोर्ट में लगी मुझे तो नहीं लगता है कि खान साब को पता है उनके टीम को भी पता है कि हमारे मुलक को इस वक्त जर्मबादला दर्कार है और उसके लिए हमने दीगर मुलक मुमालक से भी बात किये दीगर एदारों से भी बात किये उसमें आइम एफ भी शामल है और असाद उमर वह गाला बड़े मौटरेट किसम के पॉस्ट नहीं है ठीक है वो बेयानात बहुत से ऐसे उन्हों ने दीए जिस पे बैठके हम सब ने तनकीद किये लेकि मैं आप से छीज़ समयना चाहता हूँ आप अगर समझा दे मुझे सी पैक जो है उस पे सब को पता है अमरीका खुश नहीं है पाकस्तान से इमरान खाने सी पैक चलाना है अमरीका की मर्जी के साथ या उसकी मर्जी के खिलाफ सी पैक कैसे चलेगा नहीं सी पैक जो है वो एक तो यह कि सी पैक चार साल से चल रहा है और उसकी काफी चीज़ें तो डिलिवर हो चुकी है जो 11,000 मेगा वाट बने उसमें से साड़े वो सिर्फ चीन को कांट्रैक्स देगा और वो सब देख रहे हैं कि एक बढ़तावा मुलक है इस मुलक ने ये 210 मिलियन लोगों का मुलक है और हम जो है अभी ग्रो करेंगी एक्रामिकली तो जो चीजें हम चीन से खरीद रहे हैं दीगर मुमालिक ये चाहेंगे कि हम उन से खर कि लगल autograph की लगता है असद उम番क है किका कि असद up कली करप्ट नहीं है डार साप इंट्रिंजीकली दो नबर काम करते हैं थो पॉलसीज बनाते थे कि उन पॉलसीज को बाद में में बेचना कैसी है और अपने फायदे कैसे बनाने तो मेरे वहा-नकिसे जो पाकिस्व काम नजर आ रहा है कि और हलचल नजर आ रही है मैं अपने वही स्टेटमेंट जो है उसको दुबारा रिपीड करूँगा कि यह आपोजिशन जो है इसके अंदर अभी बहुत से प्रॉब्लम्स हैं जो कल इलानात हुए हैं उन इलानात पर मैं यकीन नहीं करता क्योंकि जो बहुत सी डॉब्लमेंट्स हैं उनको मैं सामने रखूँ तो यह आपोजिशन जो है अभी एक पेज पर नहीं आई इसको आप यह नहीं कह सकते हैं यह ग्रेंड आपोजिशन इलाइनस है इसके अंदर बहुत से प्रॉब्लम्स हैं लेकिन फर्स करें कि यह आपोजिशन अपने प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व कर लेती है तो यह बहुत टफ टाइम देगी इमरान खान को और इमरान खान के लिए बड़ा problem हो जाएगा कि अगर इमरान खान इस opposition का मकाबला करने के लिए वो power politics करेंगे जिस तरह के अभी हमें नजर आ रही है कि जहांगीर तरीन साभी नजर आ रहे हैं हर तरफ independence को पंजाब में भी तोड़ रहे हैं मरकज में भी तोड़ रहे हैं public support के साथ ही वो opposition का मकाबला कर सकते हैं दस सेकेंड रहे हैं yes sir no answer एक नया पाकिस्तान invent करने के लिए क्या इमरान खान को अपने आपको reinvent करना पड़ेगा 100% बहुत शुक्रिया आपका बहुत शुक्रिया आपका फिर नाज़ीन मैं दो खबरें आप से promise की वी थी वो मैं देता चलों फिर बार में लोग गिला करते हैं कि खबर का promise करते हों दिया नहीं शरीफ खानदान की बहुत ही बज़र्क शेक्सियत ने और उनके बारे में का जाता है कि अगर वो की बात कर दें तो पूरे खानदान में चाहए वो नवाज श्रीफ साब हों चाए श्रीफ साब हों वो इंकार नहीं कर सकते और उस बात को हर हालत में पास रखते हैं इता के मताबक उन्होंने बहुत ही मुक्तदर शक्सियत को टेलेफोन किया और उनको पैगाम ये दिया उन्होंने पैगाम बजवाया कि अगर आप हमें सपोर्ट करें और थोड़ा सा रहम दिली कर दिखाएं कि कुछ दूसरे दारे भी महार से तावन करें तो फिर ये बाहर चले जाएंगे और कोई सियासत में कुछ सालों तक कोई दخल नहीं देंगे वो भी नहीं और उनकी जुसाफजादी हैं वो भी नहीं इतलात के मताबक अभी ना इंकार हुआ है ना इकरार हुआ है ना यह अभी वहाँ से जवाब आया है लेकिन शुनीद ये है कि उस खबर उस फोन को उस मेसेज को बड़ा पॉजिटिवली रिसीव किया गया है क्या इस पॉजिटिवली का मतलब है यह सक मुझे नहीं पता यह जब डीटेल पता लगएगी तो मैं बिल्कुल आप से शेयर करूँगा लेकिन जहां एक तरफ हम डिफाइंस देखते हैं और देखते हैं अतलाए चलवाई जाती हैं कि जिद करके हस्बताल से हॉस्पिटल चले गए हॉस्पिटल से वो वापस जेल चले गए ऐसी भी कोई हकीकत नहीं है रकायक उसके बराक्स हैं बरहाल कुछ चीज़ें बहाइ ली वहां पर भी पेशर्फ होगी और यहां भी जो रिलीव किसी को मिलनी है वो कानून के दाएरे में मिलनी चाहिए किसी और दाएरे के अंदर दाएरा खेंच के नहीं इजाज़त दीजिए अल्हाफिस